आज तक मैं हूँ आपके साथ नवजोत रंधावा एक फरवरी को बजट सत्र बजट पेश होना है बजट सत्र की शुरुआत हो चुके लेकिन उससे पहली सरकार विपक्ष को जाधने के लिए ओल पार्टी मीटिंग कर रही है और सभी पाठियो के फ्लो लीडर्स के साथ रक्षमंत्री राजना सिंग, संसद्य कारे मंत्री प्रलार जोशी, संसद्य कारे राज्रमंत्री अरजुन मेगवाल और वी मुर्ली धरन वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये मीटिंग कर रहा है सरकार की तरफ से भी सभी विपक्षी दलो को आश्वस्त किया गया है कि सरकार कुशी संबंदी कानूनों समेट सभी मुत्वपर चर्चा के लिए तैयार है तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनको विपक्ष उठाएगा जरूर और कल राष्टपती की अभिभाशन के दौरान हमने देख लिया था कि विपक्ष की तेवर क्या है लेकिन आज सरवदली बैठक में इसी को लेकर चर्चा हो रही है किस तरीके से सुचारूर रूप से सेशन को आगे चलाया जाएगा देखें बिलकुल नवजोत की ये इसको लेकर एक बड़ी बैठक चल रही है और वीडियो कंफिंसिंग के थ्रू है औल पार्टी मिटिंग है जिसमें सभी पार्टियों के फ्लोर लीडर्स है खुद प्रधान मंत्री नरेंदरुमोदी इस बैठक में शामिल होंगे और सबसे बड़ी बात यह है कि संसत के सत्र को सुचारू रूप से चलाय जाए किसी भी तरीके का जो है विवधान ना हो और सभी विपक्षी पार्टियों से अपील की गई है लेकिन आप चर्चा कीजिए और संसत के बज़ट सत्र को चलने दीजिए अच्छे से क्योंकि कल राश्पती के अभीभाषन का बायकर जो है पीस विपक्षी दलों ने क्या था और राश्पती के अभीभाषन के दोरान Central Hall के बार नारेबाजी भी करने की कोशिश की गई थी तो उसको लेकर तमाम चीजे जो है सरकार की तरफ से विपक्षी दलों से अपील की जा रही है कि इस बजट सत्र को सुचार रूप से चलने दीजे यह बहुत important है और बजट क्योंकि पेश होना और बजट पर चर्चा होनी है और पहले चार दिन बजट सत्र पेश होने के बाद जो है दो तारीक से जो है राश्पती के अभिवाशन पर चर्चा होगी जिसमें सभी विपक्षी दल जो है वो अपनी अपनी बातों को रखते हैं तो कहीं न कहीं सरकार ये कोशिश में है कि ये बजट सत्र जो है पिछले सत्र की तरह हंगामेदार ना रहें लेकिन ऐसे में बहुत एहम और बड़ी बात होगी क्योंकि आज की ये जो बैचेक हो रही है इसमें इस पर भी चर्चा होगी कि कैसे विपक्ष को भी confidence मिलिया खास तोर पर अगर किशी कानूनों की बात करें तो है मांचु लेकि बिल्कुल इसी लिए सरकार चाहती है कि अगर आपको किशी कानूनों को लेकर चर्चा करनी है तो सरकार उसके लिए तयार है बियसी जानी कि जो business advisory committee होती है दोनों सत्रों की वो तै कर ले किस दिन कितने स हंगामा ना किया जाए क्योंकि बज़ट सत्रों बहुत ही महत्तपूर्ण होता है दो यह कह सकते हैं कि दो कालखंड में होता है पहला रिसर्स जो है पार्ट वह 29 से शुरू है पंदरा फरवरी तक जाएगा और उसके बाद जो है वो फिर से 8 मार्च से शुरू होगा और 8 हप्रल तक जाएगा तो सरकार चाहिए बज़ट को बिना विवधान के पास कराया जाए नजरा बना रखिए शुक्रिया फिलाल पूरी जानकारी के लिए टॉटिंग आपके पास